हेलो एवरिवान आज हम बनाएंगे पैन टू फ्राइ ब्रिंजरी इसको बनाना बहुत आसान है और खाने में भी स्वाधिश्ट लगते हैं इसके लिए हम बैंगन लेंगे हमने यहां चार बैंगन लिये हैं गोल साइज के गोल गोल स्लाइज काट लेंगे इनके हमें स्लाइज जाद पतले नहीं काटने हैं देखिए आप अब एक बाउल लेंगे उसमें आदा चमच मिज़ डालेंगे एक चमच हल्दी एक चमच हल्दी पाउडर लिया है एक चमच नमक डालेंगे इसको अच्छे से मिला लेंगे इसका घोल बनाया है हमने और दोनों साइड हम बैंगन के लगा लेंगे हम यह मसाला सारे स्लाइस पर लगा लेंगे देखिए इस तरह से दोनों साइड मसाला लगाना है अब एक पैन लेंगे उसमें थोड़ा सा ओयल डालेंगे जब ओयल गरम हो जाए तब हम स्लाइस रखकर सेक लेंगे इस पैन में जितने स्लाइस आएंगे हमें उतने ही रखने हैं हमें बेंगन दोनों साइड से सेखना है देखिए यह आसानी से पलट गए हैं कितना अच्छा कलर आया है इन्हें हम जब जब दोनों साइड से सेक लेंगे अलट पलट कर देखिए इस तरह से इसी तरह से और लगा देंगे हम सभी बेंगन इसी तरह सेक लेंगे हमें लो फ्लेम रखना है हमारा शिक्कर तैयार है वेंगन इसे हम गर्मा गरम सर्व करें हमारे वेंगन तैयार है करेंडर बेंगन